कि दश्वागत थे आपको नुमस्त संट्यों न्यूस वे पुश्टों वेक्षेस अनुक्त से धा अउप्डेट करें हैं एश्टोलोजी अलर्ट न्यूस की उसे हम बात कर से जो पर हुए है भगवान से गनेश के विश्रजन सुमौ्ठ तीथी की तानिकी कि किस दिन हो भगवान से गनेश का विसरजन और किस मोरते में हुआ वह उस दिन क्या तेथी रही तो आई जानते पूरी इस अलर्ट एश्ट्रोज अलर्ट की उसको विस्तार से दोस्तो बड़ी शुरूगने से पहले करना चाहूँआ आपने अभी तक चलना सस्क्राइब मे दिन देन लोग भगवान गनपती का लोग अपने घर में स्वागत करते हैं और अगले 10 दिनो तक भगवान गडेश की सेवा करते हैं कुछ लोग गनपती के दिन घर लाने के बाद अगले दिन ही उनका विसरजन कर देते हैं जबकि कुछ भक्त तीन दिन पाइट दिन और साथ दिन गनपती को अपने घर रखते हैं और उनकी सेवा करते हैं कुछ जात गनपती को अपने घर पूरे दस दिन रखते हैं और अनंद चतूर दर्शी के दिन भगवान गनपती की धूम दाम से विदाई करते हैं अनन्द चतूुरूरसी के दिन भगवान गनेश की विदाई जारूरी होती है हर हाल में अनन्द चतूूरूरसी के दिन गनपती विशवजन होना ही चाहिए अब जानते हैं गनेश विसरजन 2018 का शुब महर्त वत्य थी दोस्तों अनन्द जतूर दश्री पर होगा गनेश विसरजन 23 सितंबर 2018 को और 8 बज़ से लेकर 12 बज़े 12 बज़ कर 30 मिंट तक उसका महर्त है और 2 बज़े से 3.30 बज़े तक भी महर्त है आप 2.30 बज़े तक भी मह और 6-11 बज़े तक आप भगवान से गणेश को उसा सम्मान विसरजित करें गनपती की प्रतिमा को सम्मान के साथ उठा जाता है इदो अनलोग विदाईगी रिखाते हैं दोस्तों इस प्रकार की देश विज्यां की तमाम कफ्रों से अपडेट वालेट रहें इस सब्स्ता अपडेट रहें देश दुनिया की तमाम प्रतों से तो इस विडियो में इतना ही फिर आपके लिए उपरस्ते रहोंगे नजान घरी के साथ अब तक लिए दोस्तों खुश रहिए स्वस्त रहिए नमस्ते इंडिया